नमस्कार दोस्तों, insurancetechnical पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहां आपको मिलती है सिर्फ और सिर्फ इंश्योरेंस की जानकारी इंश्योरेंस प्रोफेशनल के द्वारा, वह भी बिल्कुल आसान भाषा में। आज के दौर में टर्म इन्शुरन्स सबसे ज्यादा बिकने वाली पॉलिसियों में से एक है और यह एक बहुत जरूरी पॉलिसी भी है। तो यहाँ यह बहुत जरूरी हो जाता है कि आपको यह जानकारी हो कि टर्म इन्शुरन्स किस किस टाइप के मार्केट में अवेलेबल है और आपकी किस पर्पस के लिए कौन सा टर्म इन्शुरन्स सही है। आज की चर्चा का विषय है level term insurance. Level term insurance में डेथ बेनिफिट का जो अमाउंट होता है वह पूरे पॉलिसी पीरियड सेम रहता है, अर्थात सम इंश्योर्ड पूरे पॉलिसी पीरियड एक जैसा होता है। बीमा धारक जितने सम इंश्योर्ड की पॉलिसी लेते हैं पूरे पॉलिसी पीरियड उतना ही रहता है। लेवल टर्म इन्शुरन्स में रिन्यूअल का प्रीमियम भी पूरे पॉलिसी पीरियड एक जैसा रहता है। मतलब लेवल टर्म इन्शुरन्स में सम इंश्योर्ड और प्रीमियम दोनों पूरे पॉलिसी पीरियड कभी नहीं बदलते। यह टर्म इन्शुरन्स ही सबसे ज्यादा मार्केट में चलता है। अपने पीछे अपने परिवार को आर्थिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए यह एक बहुत ही बढ़िया विकल्प है। बहुत सारे अपनी वर्तमान आमदनी और जरूरत के हिसाब से इस लेवल टर्म इन्शुरन्स की पॉलिसी लेते हैं और फ्यूचर में जब इनकम बढ़ती जाती है तो अपनी जरूरत के हिसाब से उस एज में अपनी आमदनी के अनुसार फिर से एक और नई टर्म इन्शुरन्स की पॉलिसी ले लेते हैं। यही कारण है इस टाइप के लोग अपने पूरे लाइफ में तीन या चार टर्म इन्शुरन्स की पॉलिसी लेते हैं। इस पॉलिसी से जुड़ी एक बहुत ही जरूरी पहलू को समझिए। ज्यादातर लोग जब टर्म इन्शुरन्स लेते हैं उस समय जो सम इंश्योर्ड लेते हैं उन्हें वह बहुत सही लगता है और लगता है कि फ्यूचर की रिक्वायरमेंट यह पॉलिसी पूरी कर देगी, लेकिन पॉलिसी लेने के सात से दस साल में वो सम एश्योर्ड कम लगने लगता है और नई पॉलिसी लेने की जरूरत पड़ती है। अब कुछ लोगों के साथ प्रॉब्लम यह होती है कि इस सात से दस साल में उनकी हेल्थ कंडीशन बदल जाती है और नई पॉलिसी का प्रीमियम काफी बढ़ जाता है। हालांकि इनकम बढ़ने के साथ प्रीमियम बढ़ता है तो कुछ लोगों को ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इन बातों से आपको फर्क पड़ता है तो आपके पास दो ऑप्शन है। पहला, आप टर्म इन्शुरन्स की वैसी पॉलिसी लें जिसमें लाइफ स्टेज का ऑप्शन हो, और दूसरा ऑप्शन है इंक्रीजिंग टर्म इन्शुरन्स की पॉलिसी लें। इनकी चर्चा मैं अगली वीडियो में करूंगा। यदि आप भी इंश्योरेंस के किसी भी टर्म को समझना चाहते हैं तो उस टॉपिक का नाम कमेंट बॉक्स में लिखें। जिस टर्म के सबसे ज्यादा कमेंट आएंगे मैं उनकी वीडियो जरूर अपलोड करूंगा। तो please like this video and subscribe to this channel and many thanks for watching this video. Thank you.